जय माता दी। दोस्तों, बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Malti Sharma पर। सबसे पहले तो आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता रानी हमेशा आप सभी के घर परिवार पर अपनी कृपा बनाए रखे। नवरात्रि के 9 दिनों में हम सभी 9 दिनों तक उपवास करते हैं। कई बार अज्ञानतावश हम कुछ चीज़ों का सेवन कर लेते हैं क्योंकि हमें उस बात का ज्ञान ही नहीं होता और हमारा व्रत खंडित हो जाता है। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि देवी भागवत के अनुसार हमें किन किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए और किन का नहीं, ताकि हमारा व्रत खंडित ना हो और हमें माता रानी का की कृपा प्राप्त हो। आइए जानते हैं उन चीज़ों के बारे में, पर उससे पहले जो बंधु मेरे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें और साथ में बने बेल बटन को दबाना भी ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। भक्तों, बच्चों, सबसे ज़रूरी बात, अगर कोई माँ का भक्त हर रोज़ औषधि खाता है तो उसको व्रत के दौरान भी औषधि जरूर लेनी चाहिए, क्योंकि औषधि लेने से कोई व्रत खंडित नहीं होता। औषधि ना लेकर आप अपनी बीमारी को बढ़ावा दे सकते हो, इसलिए व्रत में फलाहारी चीज़ों के साथ-साथ अपनी औषधि लेते रहें। व्रत में लाल मिर्च का उपयोग नहीं किया जाता, आप हरी मिर्च को उपयोग में ला सकते हो। वैसे तो हमारे ग्रंथों में हरी मिर्च का सेवन करना भी वर्जित है, क्योंकि मिर्च को तामसिक भोजन कहा गया है, लेकिन लोग हरी मिर्च खा लेते हैं। पर ध्यान ये रखना है कि हरी मिर्च भी पड़ी पड़ी कई बार लाल रंग की हो जाती है, इसलिए जो मिर्च लाल रंग की हो जाए उसको नहीं खाना। इसी के साथ साथ व्रत में किसी भी प्रकार की गोभी, चाहे वो फूल गोभी हो या पत्ता गोभी, भिंडी, हरी मटर, बैंगन वगैरह का सेवन भी नहीं करना चाहिए। व्रत में आलू, लौकी, शकरकंद, पीला कद्दू की सब्जी खाई जा सकती है। कई लोग तो मटर भी खा लेते हैं, लेकिन मटर का यूज़ भी बिल्कुल व्रत के दौरान नहीं करना चाहिए। हो सके तो सब्जियों में काली मिर्च का उपयोग करें। व्रत में किसी भी प्रकार की दाल का सेवन नहीं करना। व्रत में आयोडीन नमक का उपयोग भी नहीं किया जाता।
उसकी जगह सेंधा नमक यूज़ कर सकते हो। सब्जी में प्याज लहसुन का उपयोग भूल कर भी ना करें। पानी, फलों का जूस, दूध, छाछ, लस्सी इत्यादि का सेवन किया जा सकता है, लेकिन बाजार के जूस, छाछ, दही इत्यादि का सेवन ना करें, क्योंकि इनमें नमक या कुछ मिलावट हो सकती है। व्रत में जो भी खाएं अपने घर पर बना हुआ ही खाएं, बाजार की चीज़ों से परहेज करें। शुद्धता का विशेष ध्यान रखें। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ। जय माता दी।